हेलो एवरीवन, और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही मज़ेदार paratha, एकदम अलग सा paratha है ये। ये है धनिया का paratha. ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। आसान सी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। मैंने धनिया का paratha में डालने के लिए दो हरी मिर्चें यहाँ पे बारीक बारीक काटनी है। आप हरी मिर्चें आपके स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। ऑल्सो ये है हरा धनिया, इसको मैंने साफ़ कर लिया है, धो लिया है और ड्राई कर लिया है और इसके बाद मैं इसे फाइनली चॉप कर रही हूँ। आजकल धनिया बहुत अच्छा मिलता है मार्केट में, मेक मोस्ट ऑफ it. ज़्यादातर हम लोग चटनी वगैरह बनाते हैं। ये paratha आप ट्राई कीजिएगा, आपको ये paratha भी बहुत अच्छा लगेगा। धनिया एकदम सूखा हो इस चीज़ का ध्यान रखें, पानी पानी नहीं होना चाहिए। सब कुछ कट गया है। अभी मैंने लिया है एक बड़े से बर्तन में गेहूं का आटा। ये नॉर्मल गेहूं का आटा है जिससे हम रोटी करते हैं। इसमें मैंने कुछ और नहीं मिलाया है, सिर्फ मैं स्वाद के हिसाब से थोड़ा नमक मिला रही हूँ, थोड़ा सा हींग यहाँ पे मैंने ऐड किया है और ये जो सब्जियाँ अभी काट के रखी थी वो इसके अंदर ऐड कर दीजिए। और अगर आप चाहें तो इस स्टेज पे इसमें काटा हुआ प्याज, अदरक और लहसुन भी मिला सकते हो। मैं इनके बगैर बना रही हूँ आज। अभी ये जो सब्जियाँ हमने डाली हैं इसको आटे में अच्छे से रब कर लीजिए और फिर थोड़ा-थोड़ा पानी जैसे ज़रूरत हो उस हिसाब से थोड़ा-थोड़ा ही डालिएगा। पानी डालकर इसका आटा लगा लीजिए। इसका आटा नीड करने में बिल्कुल कोई डिफ़िकल्टी नहीं आती है। It is very easy to make. आप चाहें तो इसमें और मसाले जैसे कि आपका हल्दी का पाउडर, मिर्ची का पाउडर, गरम मसाला, चाट मसाला वगैरह भी डाल सकते हो, बट मैं नहीं ऐड कर रही हूँ। इसमें मैंने मसाले के नाम पे डाला है हरी मिर्ची और उसी से अच्छा टेस्ट आ जाएगा। एकदम ही सिंपल से ये पराठे हैं। आपके अचार, आपका दही, चाय के साथ भी अच्छे लगेंगे। बट आप चाहें तो इसे किसी भी सब्ज़ी के साथ, कुछ भी सूखा सब्ज़ी आपने बनाया ना उसके साथ बना सकते हो। नॉर्मल रोटी paratha को आप इस तरह का ट्विस्ट दे सकते हैं, ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। एकदम सॉफ्ट सा आटा बनाकर तैयार कर लीजिए। हो सके तो इसे कम से कम 15 मिनट्स का रेस्टिंग टाइम दीजिएगा। ऐसा करने से जो आपके आटे के अंदर ग्लूटेन है ना वो अच्छे से डेवलप हो जाता है और फिर आपको रोटी बेलने में बहुत आसानी होती है और आपका रोटी paratha खाने में भी बहुत सॉफ्ट बनता है। और ये साइड आप देख रहे हो यहाँ पे थोड़ा सा आटा ज़्यादा है, इस साइड में 2-3 तेल की बूंदें डालूंगी। इसको एक उंगली से स्प्रेड कर लीजिए और अब इसकी एक पोटली जैसी आपको बांधनी है। अगर आटा नहीं दिख रहा है ना आपके छोटी सी रोटी पर तो थोड़ा आटा छिड़क लीजिए, सूखा आटा, और फिर थोड़ा तेल डालिएगा और उसके बाद ये पोटली बंद कर लीजिए। ऐसा करने से आपका जो paratha है इसमें परत आ जाएगी। बहुत इजी वाला तरीका है ये। आप चाहें तो जो स्क्वायर और ट्रायंगल पराठाज होते हैं उस तरह भी इसे शेप कर सकते हो। This shape is not mandatory. इसके बाद मैं इसको बिल्कुल हल्के हाथों से रोल कर लूँगी और इसको आप पतला भी कर सकते हैं, लंबा भी आराम से हो जाता है। बहुत आसान है इस पराठे को रोल करना। तो थोड़ा-थोड़ा मैं इस आटे को डस्ट करती जाऊँगी सूखे आटे में और फिर मैं इसकी एक लंबी सी रोटी बना लूँगी।
और ये जो रोटी आपकी बेल कर तैयार हो चुकी है, अभी इसको सेकने का वक्त है। इसको मैं सेकने वाली हूँ ऑयल के साथ। आप चाहे तो घी, बटर, ऑलिव ऑयल किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा रही हूँ मैं और इसको सेक लेना है अच्छा खासा लाल लाल। थोड़ा सा लो टू मीडियम फ्लेम पे, मीडियम टू हाई फ्लेम पे आप इसको सेकिएगा। अच्छी तरह लाल लाल सिक जाएगा तो देखने में भी अच्छा लगेगा, खाने में भी बहुत मज़ेदार लगता है। And as I was saying, जो आप सब्ज़ी के साथ रोटी paratha करते हैं ना, सादा रोटी paratha, उसमें सिर्फ ये दो तीन इंग्रेडिएंट्स मिला दीजिए, उसका न्यूट्रिशनल वैल्यू भी बढ़ जाएगा और टेस्ट भी बढ़ जाता है। एंड स्पेशली आपकी सूखी सब्जियों के साथ इस तरह के पराठे बड़े मज़ेदार लगते हैं। और जैसा कि अभी सीज़न में धनिया है भी बहुत ज़्यादा, make most of it, otherwise तो पूरे साल धनिया सौ दो सौ रुपये किलो से नीचे आता ही नहीं। ट्राई दिस paratha, आपको ये पसंद आएगा। और ये देखिए सेक कर अच्छा खासा तैयार हो गया ये paratha. गर्मा गर्म खाने में तो बहुत ही मज़ेदार लगता है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई है और आप इसे ट्राई देंगे। Thank you for watching guys, take care, bye bye. और अगर आप मेरे पेज पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा for more such new recipes.